राइपुर नगर निगम प्रतिस्टिट इंग्लिश मीडियम स्कूल की तर्ज पर स्कूलों का निर्मान करवाईगी इस स्कूल में शहर के गरीब बच्चों को प्रवेश दिया जाएगा स्कूलों के लिए फिलहाल जगह की तलाश की जारी है वहीं संबन्द में मेर अजास जेवर और जोन अध्धक्षों ने आज मंतरी रवीन 24 से मुलकात की है बता दे कि इस से पहले चतिसगर सरकार ने प्रदेश के कई स्कूलों में इंग्लिश मीडियम की पढ़ाई शुरू करने का फैसला लिया है महापौर डेवर ने कहा कि आज कृशी मंतरी रवीन 24 ने जोन अध्धक्षों के साथ मुलकात की है दस जोन में से आट जोनों में अध्धक्ष मने हैं उन्होंने कहा कि रायपूर में किस तरह से विकास होना चाहिए इसके बारे में भी चर्चा हुई है देखे जोन अध्धक्ष चुनों के बाद क्योंकि माननी हमारे प्रभारी मंतरी है रवीन चौबे जी आज जितने हमारे दस में से आट जोन अध्धक्ष को आज माननी प्रभारी मंतरी जी से यहाँ पर मिलाने के लायते है और मानिम्नी मंत्री जी ने बहुत अच्छा आज यहां पर सभी लोगों को अपने वो बता है कि राइपूर के आपकी क्या कार ये योधना होना चाहिए उन्होंने ये बताया कि गरीबों के लेकर आपको काम भी करना है और बहुत सारी योजनाओं के बारे में क्या होना चीए क्योंकि राइपूर में वैसा विकास नहीं हो पाया जिस तरीके से राइपूर विक्सित होना चीए हम लोग ने एक नई स्कूल भी गॉर्मेंट की हम लोग एक लाने जा रहे हैं जो स्कूल जिस तरीके से हम DPS देखते हैं जिस तरीके से हम NH गोयल देखते हैं उसी पैटन पे हम एक स्कूल सरकारी स्कूल हम लाना चाहरे हैं उसके लिए हम लोग तीन-चार जगा हाँ चिन्हित कर रहा हैं दो-तीन दिन में जगा फाइनल हो जाएगी और बहुत जल्दी रायपूर सहर को जिस तरीके से जो गरी तपका है जो नीचे का जो तपका है उन लोगों के लिए जो प्राइवेट स्कूल जैसा स्कूल वैसा स्कूल हो लोग को बहुत जल्दी देखने को मिलेगा हम बहुत जल्दी स्कूल का भी काम चालू कर देंगे वीडियो जैनलिस्ट अरुन जंगिहिल के साथ चितरा पटेल की रिपोर्ट